आज मैं लाई हूँ आपके लिए घरीलू नुस्खे के खसाने में से एक और बहत्री नुस्खा जो है आपकी मर्दाना कमजोरी का इलाज ये एक ऐसा नुस्खा है जिसकी मदद से आप अपनी मर्दाना ताकत को ठीक 3-4 गुना बड़ी ही आसानी से बढ़ा सकते हैं लेकिन इस उपाई के बारे में सारी जानकारी देने से पहले मेरी उन सभी लोगों से रिक्वेस्ट है जो मेरे इस चैनल पर नए आए हैं कि इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूले ताकि आप हमारी आने वाली सभी विडियो की अपडेट सबसे पहले हासिल कर पाएं आज मैं आपको जिस नुस्खे के बार में बताने जा रही हूँ वो कोई साधारन नुस्खा नहीं है इस नुस्खे से आपको जो फाइदे मिलेंगे वो बहुत ही शानदार होंगे आपके लिए काम करेगा इस नुस्खे को बहुत समय से इस्तमाल किया जा रहा है इसलिए ये नुस्खा आज भी उतना ही असरदार है जितना की पहले हुआ करता था इस नुस्खे के सबसे खासबा जो है वो है इसके इंप्रीडियन्ट जो खुद इतने जादा शक्तिशाली है कि आपको भी दुगना ताकतवर बना देंगे और इसकी खूबियों को देखकर ही बहुत से पुरुशों ने से इस्तमाल किया है और अपनी शरीर की कमजोरी को हमेशा हमेशा के लिए खदम भी किया है देखें ये जो मरताना कमजोरी से जुड़ी जितनी भी समस्या है फिर चाहे वो ठीक से तनाव ना आने की हो, जल्दी ज़र जाने की हो, जाता समय तक टिके ना रहने की हो कोई भी समस्या हो ये सब आपकी बढ़ती हुई उम्र की वज़ा से ही आपको परिशान करती है लेकिन ऐसा नहीं है कि जिनकी उम्र बढ़ रही है सिर्फ वही लोग परिशान है कई नौजवानों को भी इन परिशानियों को सामना करना पड़ता है और उसके भी कई कारण है जैसे की नसे कमजोर होना शरीर को नूट्रिशन ना मिल पाना स्ट्रेस, टेंशन जैसे कई कारण पर आज के इस नुसके को इस्तमाल करके ज़ादा उम्र वाले लोग अपनी उम्र को मालते सकते हैं और नौ जवान अपनी जवानी को कायम रख सकते हैं आईए तो अब मैं आपको बताती हूँ इस नुसके को बनाने के लिए आपको क्या-क्या चाहिए होगा आपको इस नुसके को बनाने के लिए जो चीज़े चाहिए वो है, सबसे पहले तो आमला का पाउडर और दूसरा है आपका हल्दी पाउडर यहाँ पर यह जो मैंने आमला का पाउडर लिया है वो मैंने घर में ही बनाया है आप सूखे आमला की मदद से से बना सकते हैं मेरा सुजेशन यही है कि आप यह आमला का पाउडर बहार से ना लाएं घर में ही बनाएं यहाँ पे मैंने आमला का पाउडर इसलिए लिया है क्योंकि आमना में विटिमिन सी, पॉलिफिनॉल, आयरिन, बी कॉम्पलेक्स लिटिमिन्स, केरोटीन और जिंक्स जैसे न्यूट्रिंट्स पाई जाते हैं जो पुर्षो की हर एक मरताना कमजोरी से जुड़ी समझ से आपको खतम करने की ताकत रखते हैं और यह जो आप हल्दी देख रहे हैं उसमें भी कई ऐसे तत्व पाई जाते हैं जो पुर्षो की सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद हैं अब मैं आपको पताती हूँ इस नुस्खे को बनाना कैसे हैं आपको सबसे पहले एक चम्मच आमला के पाउडर को एक लास पानी में मिला कर रात भर के लिए रखना है और फिर अगली सुभा आपको उस पानी को कपड़े की मदद से अलग कर लेना है यानि कि आपको वो पानी कपड़े की मदद से चान लेना है मैंने पहले से ही ये पानी तयार कर लिया है आप देख सकते हैं ये पानी कुछ इस तरह आता लगेगा अब हमें क्या करना है अब हमें इस पानी में चुटकी बर हल्दी पाउडर मिक्स करना है अब हम इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे याद रखे कि आपको हल्दी चुटकी भरी डालनी है जादर डालेंगे तो आपके लिए नुकसान डाइक भी हो सकता है इस पानी में अब हल्दी अच्छे से मिक्स हो चुकी है और आपका जो नुस्खा है वो भी पूरी तरह से तयार हो चुका है अब आपको ये नुस्खा हर सुभा पीना है और जब भी आप इसका सेवन करें आपका पेट खाली होना चाहिए क्योंकि अगर आपका पेट खाली होगा तो ये नुस्खा और जल्दी असर करेगा तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं साथी अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करना और शेर करना ना भूले